Morning vocal रियाज के बारे में काफ़ी कंफ्यूजन है लोगों को। हो सकता है आपको नहीं हो, आप सही से कर रहे हो, पर मेरे पास बहुत क्वेश्चन आते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अभी नए नए जुड़े हैं और मेरे इस कॉन्टैक्ट लिस्ट में हैं। मैं जो भी मैसेज करता हूँ वो सबको एक साथ चला जाता है। आपको अगर ये सब पता हो पहले से ही तो आप ये न सोचना कि बार बार बता रहा हूँ मैं। सुन लीजिए एक बार आप भी, ताकि आपका रिवीजन हो जाएगा और जो नए आए हैं उनको क्लियर पता पड़ जाएगा कि आखिर कैसे करना होता है। कुछ लोग गलत कर लेते हैं तो उसका नुकसान उठा रहे हैं। मैंने जब ये Morning Vocal रियाज डिज़ाइन किया था तो बहुत क्लियर किया था कि morning means only in the morning, उसके अलावा और नहीं करना कभी भी। बाकी किसी और टाइम में करोगे तो आपको नुकसान होगा, इसका फ़ायदा नहीं होगा। फ़ायदा तभी होगा जब आप सुबह चार बजे से लेकर सात बजे के बीच में बैठ के करोगे। इसके पीछे कई कारण हैं सुबह के करने में। एक तो ये कि भैरव का थाट है जिसका टाइमिंग वही है। जब आप किसी थाट या राग को उसके समय के अनुसार करते हैं तो बहुत फ़ायदा होता है उससे, तभी वो अपना रंग लाते हैं वो स्वर। दूसरा कारण यह है कि उस समय आपका पेट बिल्कुल साफ होता है और जब रियाज करते हैं तो सांस ज़्यादा से ज़्यादा बाहर की तरफ फेंकी जाती है, तो वो नुकसान नहीं करता है। फिर नाश्ता करने के बाद, खाना खाने के बाद अगर आप ऐसा करेंगे तो एसिडिटी, गैस, पीठ का दर्द, सिर का दर्द, ऐसी प्रॉब्लम्स आपके सामने खड़ी होंगी। तो बिल्कुल खाली पेट हो, चाय पी ली हो तो कोई ऐसी खास बात नहीं है, चाय पी सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है अभी आप में से कुछ लोग ये पूछेंगे कि चाय पी सकते हैं क्या। तो बहुत छोटी छोटी बातें पूछ रहे हैं लोग, क्या क्या कर सकते हैं रियाज से पहले, पानी पी सकते हैं क्या, पी लो, कोई दिक्कत नहीं, पर कुछ खाना नहीं है। और रियाज करने के बाद कम से कम आधा घंटा वॉइस रेस्ट ले लीजिए। वॉइस रेस्ट का मतलब होता है कि बोलना नहीं, मौन व्रत ले लीजिए। अब ये समझ लो कि इसको करना कैसे है। उससे पहले चलिए एक और इम्पोर्टेंट सवाल अभी था थोड़ी देर पहले कि भाई चार से सात तो रियाज कर लिया और सात से साढ़े आठ बजे तक सो लिए, ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो गया। सोना नहीं, जाग गए हैं तो फिर जाग गए हैं। उठो जागो रियाज करो का मतलब है उठ गए जाइए, आप जाग जाइए। फिर आप अपने दैनिक कामों में लग जाइए जो रोज़ आप करते हो। ड्यूटी जाते हैं, स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई करने जाते हो, ऑफिसर्स हैं तो ऑफिस जाएंगे, सब अपने अपने काम में लग जाइए। दिन में सोना तो वैसे भी हानिकारक बताया गया है, हर शास्त्र में कहा गया कि दिन की नींद जो है बड़ी ख़राब है, आलस्य आता है, शरीर टूटता है, नुकसान होता है उससे। चलिए रियाज कैसे करेंगे ये और एक बार मैं बहुत क्लियर यहाँ बता देता हूँ। पांच अक्षर सबसे पहले हैं, अ, उ, ओ, ओ, म। सबसे पहले एक ही सांस में अ को लंबा बोलिए, जितना लंबा बोल सकते हैं, फिर उ को लंबा बोलिए, फिर ओ, ओ, म। पांचों अक्षरों को एक एक सांस में, लंबी सांस में एक एक अक्षर कम से कम पंद्रह मिनट तक बार बार बोलते रहिए। उसके बाद जितनी लंबी आपकी जो सांस है ना, उसमें ही ये पांचों अक्षर भरने हैं, तो थोड़ा बीच का गैप उस हिसाब से आप देख लेना। आ, मान लो इतनी लंबी सांस है तो आपने जो गैप अभी देखा एक अक्षर के बाद दूसरे अक्षर में, ऐसा कर लीजिए। इसको भी कम से कम पाँच मिनट दे दीजिए। एक ही सांस में पांचों अक्षर बराबर बराबर अंतराल से पाँच मिनट तक बोलते रहिए। फिर पाँच मिनट बाद इसकी स्पीड बढ़ा लीजिए, यानी कि एक ही सांस में ये पांच अक्षर दो बार आ जाएं कम से कम। अ, उ, ओ, ओम, अ, उ, ओ, ओम। ऐसे आप अपनी सांस को बना लीजिए लंबा लंबा। फिर यही अक्षर उसी उतनी ही सांस में, जितनी सांस आपने पहले एक अक्षर को दी थी, उतनी ही लंबी सांस में ये पांचों अक्षर चार बार आ जाएं। फिर उतनी ही लंबी सांस में पांचों अक्षर आठ बार आ जाएं। फिर तो स्पीड बढ़ती जाएगी, स्पीड बढ़ती जाएगी, तभी आपके आठ बार और चार बार होंगे एक सांस में। फिर उसके बाद और लम-, स्पीड बढ़ाइए तो एक ही सांस में कम से कम सोलह बार तो आपको बोलना ही है। एक सांस में सोलह बार आपका ये आ जाए। उसके बाद एक ही सांस में लास्ट में खाली इतनी स्पीड बढ़ जाएगी कि वो अ उ ओ ओम नहीं रहेगा, बल्कि ओम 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 ऐसे हो जाएगा। तो ऐसे करिए। ये करते करते आपको करीब पैंतालीस मिनट हो जाएंगे।
पैंतालीस मिनट के बाद आप उठाइए बारह खड़ी को। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, क, का, की, की, कु, कु, ऐसे करके ख, खा, खी, खी, ग, ग, गी, गी, गु, घ, घ, घी, घी, ये सारे अक्षर। जो खाली वाला अक्षर आता है उसको मत बोलना, उसकी जगह अ, आ, इ, जैसे क, ख, ग, घ के बाद जो आता है अंग, उसको उसकी जगह अ, आ, इ ही बोल लो। फिर च, छ, ज, झ के बाद वहाँ आता है, उसकी जगह वहाँ की जगह अ, आ, ई वाली लाइन बोल लो। वहाँ के बाद क्या आता है, ट, ठ, ड, ढ, ण आता है, ण की जगह भी वही लाइन बोल लीजिए। बस ये तीन ही अक्षर ऐसे हैं जो आपसे ठीक से नहीं बोले जाएंगे मात्राओं में, इसलिए इनकी जगह अ, आ, ई ही बोल लेना है। बाकी तो सब ठीक है, सभी अक्षर बोले जा सकते हैं। तो पूरी बारह खड़ी को आपको एक ही स्वर पर, यानी कि जहाँ जिस स्वर पर सा पर अ उ ओम कर रहे थे, जो आपका मूल सा है, जैसे लेडीज़ हैं, बच्चे हैं, तो वो चौथी काली से करते हैं, तो चौथी काली का सा मान के करें। और पुरुष हैं, लड़के बड़े हो गए हैं, भारी आवाज़ हो गई है, तो वो पहली काली को यानी कि सी शार्प को सा मान करके उस पर ये ध्वनियाँ करें। उसके बाद आपको बीज मंत्र, ये सारे वीडियोज़ ऑलरेडी यूट्यूब पे हैं। बीज मंत्र से रिलेटेड भी वीडियो है जिसमें लम, रम, शम, वम इस तरह से अक्षर हैं कुछ, उनको उच्चारण हर स्वर पर करिए। भैरव थाट के स्वर लगाइए, सारे गमा पधनी सा, सानी ध प मगरे सा, रे और ध कोमल होगा प्रत्येक स्वर पर। पहले जैसे सा का बीज मंत्र है लम, तो आपको सा लगा लिया और उस पर पहले पूरी सांस में बोलेंगे लम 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 लम, ऐसे लंबी सांस में बोलते जाइए। फिर इसी तरह से रे का है रम, तो रम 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 रम, ऐसे करते जाइए। तो ये बीज मंत्रों का वीडियो भी आप देखें, है ना। जो Morning Vocal रियाज वीडियोस जब आप खोलेंगे तो उसमें सातवें आठवें नंबर का जो वीडियो है वो देख लेना, दस वीडियो हैं उसमें, उनमें से कोई सा भी देख लेना खोल के कि किसमें बीज मंत्र के बारे में टाइटल पड़ा हुआ है, टाइटल पर से क्लियर हो जाएगा कि ये बीज मंत्र वाला है। तो आप बीज मंत्र देख करके उसके बाद बीज मंत्र करें। प्रत्येक स्वर पर बीज मंत्र करेंगे सारे गामा पदनी से सानी ध मगरेसा के हिसाब से, और कम से कम पहला पेज जो अलंकार है जिसमें पहला होता है सारे गामा पदनी सा, दूसरा होता है सा सा रे रे, तीसरा होता है सारे ग रे ग म, तो इनको भी सारे ग म चौथा होता है रे ग म प, पांचवा होगा सारे ग म प रे ग म प ध, फिर छठा होगा सारे ग म प ध रे ग म प ध नी। इन पे इन सबके ऊपर आपको वो जो बीज मंत्र है उनको ढालना है। जैसे सारे ग तो लम रम वम ऐसे, फिर रे ग म तो वम रम शम, ऐसे करके उनको बना लो खुद ही। जैसे सारे ग बनाया वैसे ही आप लम रम वम बना सकते हो।
तो इस तरह से पूरे पेज में आपको पहले <clears throat> बीज मंत्रों को करना है। बीज मंत्र करने के बाद भैरव का स्वर विस्तार करें। सा पर जाएं, सा से नीचे मंद्र में नी पे जाएं, नी से फिर सा पे आएं और सा से मध्य की तरफ कोमल रे पे जाएं, कोमल रे से फिर सा पे आएं, सा से नी पे जाएं, नी से नीचे ध तक जाएं, ध नी सा करें, सिर्फ सा रे ग करें, फिर ग रे सा करें, फिर सा नी ध करें, नीचे सा नी ध प तक जाएं, फिर प ध नी सा फिर से वहीं आ जाएं, फिर सा रे ग म तक जाएं उधर। ऐसे करते करते एक एक स्वर आपको ऊपर चढ़ना है, एक एक स्वर नीचे उतरना है। इस तरह से करते हुए जब आपके मंद्र के और मध्य के सारे स्वर हो जाएंगे, उसके बाद आपको तार में घुसना है। तार में भी जब घुसें तब भी आपको ये ध्यान रखना है कि नीचे पूरा उतरना है मंद्र तक, जहाँ तक आप चले गए थे मंद्र तक पूरा नीचे उतरें और फिर वहाँ से एक एक स्वर ऊपर चढ़ते हुए जाएं और फिर तार में एक स्वर एक्स्ट्रा लगाने की कोशिश करें हर बार। तो इस तरह से करते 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 एक दिन ऐसा होगा कि आपके तीनों सप्तक आपके गले से निकलेंगे और बहुत अच्छे से सुर लगेंगे। खरज के बारे में बहुत प्रश्न आते हैं क्योंकि बहुत पुराने लोगों ने खरज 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 कह कह करके ऐसा बर्बाद कर रखा है सबको कि खरज का रियाज किया करो, खरज का रियाज किया करो। अब इसमें क्या खरज करोगे आप? जो मैंने जो अभी ये टेक्निक बताई है उसमें खरज भी आ रहा है, मध्य भी आ रहा है, तार भी आ रहा है, सारे सप्तक आ रहे हैं, तो फिर खाली खरज क्यों? तो केवल खरज का रियाज नहीं करना। केवल खरज का रियाज करने से आपके ऊपर के सुर खत्म हो जाते हैं, वो नहीं लगते हैं फिर। इसलिए हमने इसको बैलेंस में ऐसा बनाया, एक स्वर नीचे एक स्वर ऊपर तक बढ़ते रहिए, तो ये आपको ज़्यादा फायदा फायदा करेगा बजाय केवल खरज को करने से। ठीक है, तो ये सारी टेक्निक्स हैं जो मैंने बहुत क्लियर अभी आपको बता दी हैं। इनको ध्यान में रखते हुए अपना Morning Vocal रियाज करें, बहुत ज़रूरी है। इसी से आपकी आवाज़ मधुर, सुंदर और स्ट्रांग बनने वाली है। जय हो।